हाँ जी, राम राम, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद आप सब बढ़िया होंगे। एग्जाम की तैयारी भी आपकी जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। भाई साहब बहुत कम टाइम बचा है, पंद्रह बीस दिन, लास्ट पंद्रह बीस दिन बचे हैं। तो अब जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा रिवाइज कर लो। और इस वीडियो की भी, इस वीडियो को भी अगर आप देख रहे हो तो आप स्पीड बढ़ा के, स्पीड बढ़ा के देखना, वरना फालतू में टाइम खराब हो जाएगा। हालांकि देखो टाइम खराब वाली बात नहीं है, क्योंकि इसमें बनास नदी में बहुत सारा सिस्टम है। ये सिस्टम कहीं से भी प्रश्न आ सकता है आपकी एग्जाम में। ये जो सिस्टम दे रखा है इसमें से कहीं से भी प्रश्न आ सकता है और सारे प्रश्न लगभग इसमें जो पॉइंट है उसमें से लगभग लगभग एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती है अपनी बनास नदी से, क्योंकि इसका जो मेन, इसका जो उल्लेख है वो आरबीसी किताबें में बहुत अच्छे तरीके से कर रखा है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है अपनी एग्जाम के लिए। और मैं दावा ठोक के कह सकता हूं कि अगर बनास नदी से कोई प्रश्न आएगा तो इसके बाहर नहीं जाएगा, बिल्कुल इसके बाहर नहीं जाएगा, इतना कॉन्फिडेंस मुझे अपने आप पर है। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्टिंग के स्टार्ट करते हैं और आपको याद भी करवाएंगे भाई साहब। बस इतना है कि आपको अपने आप के अंदर अपने आप को फुल कॉन्फिडेंस में रखना है, अपने आप को पूरे विश्वास के साथ रखना है कि ये चीज़ मुझे याद हो जाएगी, और थोड़ा सा सपोर्ट देने की कोशिश करना, दिमाग को एक्टिव रखने की कोशिश करना। तो देखिए आपको दिख रहा होगा हमारे प्यारे राजस्थान का नक्शा यहाँ पर दिख रहा होगा, और यहाँ पर मैंने कुछ जिलों को यहाँ पर कलर भी कर रखा है। कौन कौन से जिले हैं? राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। तो ये जो आपको रेखा दिखाई दिखाई दे रही है ब्लू रंग की, ये रेखा हमारी बनास नदी है। ये कौन सी है? ये बनास नदी है। और ये वाली जो रेखा दिखाई दे रही है, बताओ देखिए फटाफट, ये कौन सी है? ये चंबल नदी है, ये चंबल नदी है। तो ध्यान दीजिए, अपनी बनास नदी राजसमंद से शुरू होती है, राजसमंद जिले से शुरू होती है और बाद में चित्तौड़गढ़ में जाती है। चित्तौड़गढ़ के बाद में भीलवाड़ा, भीलवाड़ा के बाद में अजमेर, अजमेर के बाद में टोंक, और टोंक के बाद में ये सवाई माधोपुर में चंबल नदी से जाकर मिल जाती है। इस जगह का नाम क्या है? इस जगह का नाम है रामेश्वर घाट। ये ऑलरेडी मैं आपको आगे बता दूंगा बहुत अच्छे तरीके से। ध्यान दीजिए, जब हमने चंबल नदी पढ़ी थी तो उस टाइम पे क्या हुआ था कि देखो यहाँ पर ये जहां पर बनास नदी आती है वहीं पर दाईं ओर से एक सहायक नदी और आती है, दाईं ओर से चंबल की एक सहायक नदी और आती है, उस नदी का नाम है सीप नदी। तो इस तरफ से सीप नदी आती है, इस तरफ से बनास आती है, और ये अपनी चंबल नदी है। तो यहाँ पर क्या बन जाता है? यहाँ पर त्रिवेणी संगम बन जाता है। तीन नदियां एक साथ आकर मिलती है तो त्रिवेणी संगम बन जाता है। और इस त्रिवेणी संगम को मैंने उस टाइम पे बताया था, बहुत अच्छे तरीके से याद भी करवाया था। क्या नाम दिया गया है? रामेश्वर घाट। ये जगह कहाँ पर है? ये सवाई माधोपुर में है। ओके, ऑलरेडी मैं आपको अच्छे तरीके से बता चुका हूं। अब ध्यान दीजिए, यहां पर प्रश्न एक पूछा जा सकता है कि जो बनास नदी है ये आंतरिक अफवाह तंत्र की है या बंगाल की खाड़ी अफवाह तंत्र की है या अरब सागर अफवाह तंत्र की है। बताओ देखिए फटाफट, कौन से अफवाह तंत्र की मानी जाती है अपनी बनास नदी। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, यहां पर अपन ने क्या देखा कि बनास नदी अपना पानी कहां पर डालती है, किसमें डालती है? चंबल नदी में डाल, डालती है। चंबल नदी क्या करती है? देखो चंबल नदी का उद्गम कहां से होता है? मध्य प्रदेश में जनापाव की पहाड़ियों से। मध्य प्रदेश में जनापाव की पहाड़ियों से चंबल नदी का उद्गम होता है और ये मध्य प्रदेश में बहने के बाद में अपने राजस्थान में आती है और राजस्थान में सबसे पहले अपने चित्तौड़गढ़ जिले में प्रवेश करती है। तो चित्तौड़गढ़ के बाद में ये कोटा में जाती है, कोटा के बाद में बूंदी, बूंदी के बाद में सवाई माधोपुर और सवाई माधोपुर के बाद में करौली और करौली के बाद में धौलपुर और धौलपुर से आगे बाद में आपको पता होना चाहिए कि ये भरतपुर है। क्या है ये? भरतपुर है और ये आपका धौलपुर है। तो भरतपुर और धौलपुर ये जो दोनों जिले हैं ये उत्तर प्रदेश अपना जो राज्य है, पड़ोसी राज्य है, उससे सीमा बनाते हैं। तो भरतपुर और धौलपुर सीमा बनाते हैं, इस तरफ अपना उत्तर प्रदेश है। तो यह अपनी जो चंबल नदी है ये धौलपुर के सीमा बनाते बनाते जाती है और उत्तर प्रदेश में यमुना नदी से, किससे? यमुना नदी से मिल जाती है। ओके, तो हम क्या बात कर रहे थे कि बनास नदी अपना जल किसमें डालती है? यमुना नदी में डालती है, यमुना बाद में गंगा में डालती है और गंगा जो नदी है ये अंतिम रूप से अपना जो जल है वो बंगाल की खाड़ी में डालती है। इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये होता है कि जो बनास नदी है, बनास नदी अपना जल अंतिम रूप से बंगाल की खाड़ी में डालती है। इसलिए, इसलिए बनास नदी को बंगाल की खाड़ी अफवाह तंत्र का हिस्सा माना जाता है। ओके, समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं हम छह जिलों को, ये जो छह जिले हैं कौन से? राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। इन छह जिलों को बाहर निकालने वाले हैं और जूम करके आपको अच्छे तरीके से समझाएंगे और याद भी करवाएंगे। ये छह जिले आपके सामने आ चुके हैं। ये बनास नदी भी आपको दिख रही होगी। हम यहाँ पर उदयपुर भी साथ में लेके आए हैं क्योंकि उदयपुर से, उदयपुर से एक सहायक नदी, बनास की एक सहायक नदी निकलती है और बनास नदी में, बनास नदी में भीलवाड़ा जो बिगोद नामक स्थान है यहाँ पर मिल जाती है, इसलिए उदयपुर को यहाँ पर लेना बिल्कुल जरूरी हो गया था। अब बात की जाए, अब थोड़ा सा दिमाग एक्टिव रखना भाई, बिल्कुल एक्टिव रखना। मात्र और मात्र 15 से 20 मिनट के अंदर ये बनास नदी जो पूरा सिस्टम है, ये जाल है, ये जाल हम आपको याद करवा देंगे। बहुत टफ टॉपिक है ये, ओके, बहुत टफ टॉपिक है, आसानी से समझ में नहीं आएगा। एक्टिव रखना है दिमाग को, हमारा सपोर्ट आपको करना पड़ेगा तभी जाके ये चीजें समझ में आएगी। अब बात करते हैं, बात करते हैं अपनी बनास नदी का उद्गम कहां से होता है। तो उद्गम आपको यहां से दिख रहा होगा, राजसमंद से होता है। तो राजसमंद में कौन सी पहाड़ियों से होता है? खमनोर की पहाड़ियों से। राजसमंद में खमनोर की पहाड़ियों से अपनी बनास नदी का उद्गम होता है और उद्गम होने के बाद में यह नदी थोड़ी दूर तक अपने राजसमंद में चलती है और उद्गम होने के बाद में इस नदी के ऊपर, इस नदी के ऊपर एक बांध बनाया गया है राजसमंद के अंदर ही। उस बांध का नाम आप याद रख सकते हो, क्या नाम है? नंद समंद बांध। कैसे याद रखोगे? नंद समंद राजसमंद। ओके, राजसमंद से नंद समंद बांध आप याद रख सकते हो। तो कहने का मतलब उद्गम होने के बाद में इस नदी के ऊपर राजसमंद के अंदर ही एक बांध बनाया गया है, नंद समंद नामक बांध। ओके, नंद समंद बांध के बाद में इस नदी के किनारे पर एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल खोजा गया है। उस पुरातात्विक स्थल का नाम आपको याद रखना है, क्या नाम है? गिलुंड पुरातात्विक स्थल। ताम्र पाषाण युगीन, ताम्र पाषाण युगीन पुरातात्विक स्थल खोजा गया है। क्या नाम है? गिलुंड पुरातात्विक स्थल। ओके, बाद में बात करते हैं, ये नदी राजसमंद के बाद में चित्तौड़गढ़ में प्रवेश कर जाती है और चित्तौड़गढ़ में जैसे ही ये प्रवेश करती है इस नदी के ऊपर एक बांध बनाया गया है चित्तौड़गढ़ के अंदर। उस बांध का नाम बहुत ही ज्यादा आपने पहले भी सुन रखा होगा, क्या नाम है? मातृकुंडिया बांध। जब हमने जनजाति आंदोलन पढ़ा था तो इसमें बहुत बार अपने मातृकुंडिया का नाम सुना है। तो चित्तौड़गढ़ में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध चीज क्या है? मातृकुंडिया। ओके, तो इस नाम से ही इस बांध का नामकरण किया गया है। क्या नाम है? मातृकुंडिया बांध। तो याद रखना है, मातृकुंडिया बांध बनास नदी पर, बनास नदी पर अपने चित्तौड़गढ़ में बनाया गया है। अब इसकी सहायक नदियों की बात करते हैं। बनास की सहायक नदियां देखो, बनास की इस तरफ से कोई भी सहायक नदी आएगी तो बाईं, बाईं ओर की सहायक नदी कहलाती है। ओके, और इस तरफ से, इस तरफ से कोई भी सहायक नदी आएगी तो वो दाईं ओर की सहायक नदी होगी। इतनी समझदारी आप में होनी चाहिए क्योंकि आप सरकारी जवाई बनने के लिए बिल्कुल काबिल हो चुके हैं। अब पहले अपन दाईं ओर की सहायक जो नदियां हैं उनको पढ़ते हैं। पहली बनास नदी की पहली सहायक नदी है कौन सी? आयड़ नदी। आयड़ नदी का उद्गम कहां से होता है? देखो ये रही आयड़ नदी। आयड़ नदी का उद्गम होता है उदयपुर से। उदयपुर में जो गोगुंदा की पहाड़ियां हैं बहुत ज्यादा फेमस है गोगुंदा की पहाड़ियां। तो उदयपुर में गोगुंदा की पहाड़ियों से आयड़ नदी का उद्गम होता है। और हमने उदयपुर में एक पुरातात्विक स्थल बहुत बार, बहुत बार अपने रट्टे मारे हैं। उस पुरातात्विक स्थल का नाम बताओ। देखे आयड़ नदी के किनारे है, कौन सी है वो? आहड़ पुरातात्विक स्थल। कौन सी है? आहड़ पुरातात्विक स्थल, जो कि वो भी, वो भी अपनी ताम्र युगीन सभ्यता स्थल है। ताम्र युगीन बोल दीजिए या ताम्र पाषाण युगीन बोल दीजिए। कौन सी? आहड़ पुरातात्विक स्थल। तो कहने का मतलब आज से आपको याद रखना है कि आहड़ पुरातात्विक स्थल आयड़ नदी के किनारे, आयड़ नदी के किनारे उदयपुर में खोजी गई है। कई लोग ये मानते हैं कि जो आहड़ पुरातात्विक स्थल है ये अपने, अपनी बनास नदी के किनारे पे है, जबकि ये गलत है। ये क्या है? ये बिल्कुल गलत है। ये अपनी जो आहड़ पुरातात्विक स्थल है ये आयड़ नदी के किनारे है। हाँ, ऐसे बोला जा सकता है कि जो आहड़ पुरातात्विक स्थल है ये बनास की सहायक नदी के ऊपर खोजी गई है, ये बात सही हो जाती है। लेकिन अगर बनास नदी के किनारे पे ही अगर आप मानोगे तो भाई साहब वो गलत हो जाता है। ओके, अब बात करते हैं आयड़ नदी की। तो आयड़ नदी उदयपुर में ही, उदयपुर में ही अपना जो जल है एक झील में डाल देती है और उस झील का नाम आपको याद रखना है उदय सागर झील। आयड़ नदी उदय सागर झील में, उदय सागर झील में अपना जल डाल देती है और उदय सागर झील के बाद में जो जल निकलता है, जो पानी निकलता है, उस पानी से एक नदी बनती है, एक नदी बनती है। उस नदी का नाम बदल जाता है, उस नदी का नाम बदल जाता है। अब वो नदी आयड़ नदी नहीं रहती है, उस नदी का नाम आयड़ से बदलकर क्या हो जाता है, बेड़च नदी हो जाता है। आयड़ नदी का नाम बेड़च हो जाता है। कब? जब उदय सागर झील में जो पानी डलता है और बाद में पानी निकलता है तो इसका नाम बदल जाता है। अब ध्यान दीजिए, बेड़च नदी उदयपुर में बहती है, उदयपुर के बाद में चित्तौड़गढ़ और चित्तौड़गढ़ के बाद में भीलवाड़ा में अपनी बनास नदी से जाकर मिल जाती है। अब हमने उदयपुर में एक और पुरातात्विक स्थल के बारे में बहुत बार पढ़ा है, बताओ देखिए कौन सी है वो बेड़च नदी के किनारे कौन सी पुरातात्विक स्थल है, बताओ फटाफट। तो भाई साहब वो है अपनी बालाथल पुरातात्विक स्थल। बेड़च नदी के किनारे बालाथल पुरातात्विक स्थल खोजी गई है। अभी तक अपन ने तीन पुरातात्विक स्थल देख लिए। पहला पुरातात्विक स्थल है अपना गिलुंड पुरातात्विक स्थल जो कि राजसमंद में बनास नदी के किनारे खोजी गई है। दो पुरातात्विक स्थल अपन ने और देखे जो कि दोनों अपने उदयपुर में देखने को मिलते हैं। पहला आयड़ नदी के किनारे आहड़ पुरातात्विक स्थल और दूसरा अपना बेड़च नदी के किनारे बालाथल पुरातात्विक स्थल। ओके, आगे चलते हैं। अपनी जो बेड़च नदी है, अब बेड़च नदी को अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। देखो बेड़च नदी उदयपुर में बहती है, उदयपुर के बाद में चित्तौड़गढ़ में जाती है और जैसे ये चित्तौड़गढ़ में जाती है भाई साहब बेड़च की दाईं ओर से, बेड़च की दाईं ओर से एक सहायक नदी आकर मिलती है। उस सहायक नदी का नाम आपको याद रखना है, क्या है? गंभीरी नदी। अब ध्यान दीजिए, गंभीरी नदी, गंभीरी नदी कहां से आती है? ये मध्य प्रदेश से आती है और मध्य प्रदेश में जो जावरा की पहाड़ियां हैं, कौन सी है? जावरा की पहाड़ियां हैं, यहां से गंभीरी नदी का उद्गम होता है। जावरा की पहाड़ियां कहां पर है? मध्य प्रदेश में। तो गंभीरी नदी मध्य प्रदेश से अपने चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़गढ़ में अपने बेड़च नदी से आकर मिल जाती है दाईं ओर से। अब ध्यान दीजिए, जहां पर गंभीरी बेड़च नदी से आकर मिलती है, वो जो संगम स्थल है जहां पर इन दोनों का मिलन होता है, उस मिलन को, उस मिलन के जो जगह है उस जगह को सामेल के नाम से जाना जाता है। जहां पर दोनों का संगम होता है वो सामेल जगह है, सामेल नामक ये जगह है। अब ध्यान देना, यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है कि सामेल के पास में ही ये दोनों का जो संगम है, इस संगम स्थल के पास में ही आपको चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग है, भव्य दुर्ग है, ये भव्य दुर्ग स्थित है। कहां पर? सामेल नामक जगह। और सामेल नामक जगह कहां पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर। ओके, आगे बात की जाए तो बेड़च नदी की दो सहायक नदियां और आकर मिलती है। बेड़च की ही दो सहायक नदियां और आकर मिलती है। पहली सहायक नदी की बात की जाए तो वो है गुजरी, और दूसरी सहायक नदी की बात की जाए तो वो है वामन। गुजरी और वामन, इनका उद्गम स्थल आपको जानने की जरूरत नहीं है, इतनी ज्यादा ये महत्वपूर्ण नहीं है। तो बेड़च की हमने सहायक नदी कौन सी देखी? पहली है अपनी गंभीरी नदी, दूसरी अपनी गुजरी है और तीसरी अपनी वामन है। ये नदी बेड़च नदी चित्तौड़गढ़ से होती हुई भीलवाड़ा में अपने बनास नदी से जाकर मिल जाती है। जहां पर बेड़च नदी जाकर मिलती है बनास नदी से, वहीं पर दाईं ओर से, दाईं ओर से बनास की एक और सहायक नदी आकर मिलती है। यहां पर कौन सी है? उस नदी का नाम है मेनाल। मेनाल जो नदी है इसका उद्गम कहां से होता है? बेंगू नामक जो स्थान है, कहां पर? चित्तौड़गढ़। तो बेंगू, आपने जब किसान आंदोलन पढ़ा था तो बेंगू किसान आंदोलन पढ़ा था, तो ये वही, वही स्थान है ये बेंगू। ओके, तो मेनाल जो नदी है वह बेंगू नामक स्थान चित्तौड़गढ़ से ये शुरू होती है और ये चित्तौड़गढ़ में बहने के बाद में भीलवाड़ा में, भीलवाड़ा में अपनी बनास नदी से जाकर मिल जाती है। अब आपको यहां पर दिख रहा होगा कि एक तरफ से बेड़च नदी आती है, एक तरफ से मेनाल आती है और एक तरफ अपन को आपको बनास नदी दिखाई देती है। तो कहने का मतलब तीन नदियां यहां पर हो जाती है और तीन नदियां जहां पर आकर मिलती है उस जगह को त्रिवेणी संगम कहा जाता है। त्रिवेणी संगम, ओके, त्रिवेणी संगम उसको कहा जाता है। और इस त्रिवेणी संगम को, इस त्रिवेणी संगम को किस नाम से जाना जाता है? बिगोद के नाम से जाना जाता है। बिगोद जो त्रिवेणी संगम है वो कहां पर है? भीलवाड़ा में। अब ध्यान दीजिए, मेनाल जो नदी है, इस मेनाल नदी के ऊपर, मेनाल नदी के ऊपर नहीं, मेनाल नदी के किनारे पे ही आपको एक झरना भी देखने को मिल जाता है। उस झरने का नाम है मेनाल जलप्रपात। ओके, मेनाल जलप्रपात। ध्यान दीजिए, मेनाल नदी के नाम से ही इस जलप्रपात का या झरने का नाम रख रखा है। ओके, यहां तक किसको प्रॉब्लम है बताओ देखिए फटाफट। यहां तक मेरे हिसाब से किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। हमने सिर्फ एक नदी पढ़ी है यहां पर, कौन सी नदी पड़ी है? आयड़ नदी, जो कि उदय सागर झील में अपना जल डालने के बाद में बेड़च का नाम ले लेती है और बेड़च नदी उदयपुर में बहने के बाद में चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ के बाद में भीलवाड़ा में बनास नदी में जाकर मिल जाती है। अब बात की जाए, बात की जाए यहाँ पर बेड़च की भी सहायक नदियां हैं। पहली सहायक नदी यहाँ पर थी गंभीरी नदी, और गंभीरी जहां पर बेड़च से आकर मिलती है वहां पर चित्तौड़गढ़ का दुर्ग स्थित है। और दो सहायक नदियां और आकर मिलती है बेड़च की, कौन सी? गुजरी और वामन। ध्यान दीजिए, ये जो मेनाल है, ये मेनाल अपनी बेड़च की सहायक नदी नहीं है। मेनाल बेड़च की सहायक नदी नहीं है। किसकी सहायक नदी है ये? ये अपनी बनास की सहायक नदी है। ओके, यहाँ पर त्रिवेणी संगम बनता है, इधर से बेड़च आती है, मेनाल आती है और बनास नदी आती है। यहां तक मेरे हिसाब से आपको सबको क्लियर होना चाहिए।
बांधों की बात की जाए तो राजसमंद में एक बांध है नंदसमंद, और चित्तौड़गढ़ में एक बांध है मातृकुंडिया। मातृकुंडिया बहुत ज्यादा फेमस जगह है अपनी चित्तौड़गढ़ की। ओके, गिलुंड पुरातात्विक स्थल अपने बनास नदी के किनारे राजसमंद में, और यहाँ पर दो पुरातात्विक स्थल है कौन से, उदयपुर में, एक आपका आहड़ और एक दूसरा बालाथल। ओके, चलते हैं आगे। अब देखिए यहां पर अपन बाईं ओर की बनास नदी की बाईं ओर से जो सहायक नदियां आती है उनको अच्छे से कवर करेंगे। पहली बाईं ओर से जो सहायक नदी आती है उस सहायक नदी का नाम है क्या, कोठारी नदी। और कोठारी नदी का जो उद्गम है वो कहां से होता है, राजसमंद में। राजसमंद में जो दिवेर की पहाड़ियां है, राजसमंद में जो दिवेर की पहाड़ियां हैं, यहां से कोठारी नदी का उद्गम होता है। और अपनी जो कोठारी नदी है ये राजसमंद में बहने के बाद में भीलवाड़ा में बनास नदी से जाकर मिल जाती है। कहने का मतलब कोठारी नदी दो जिलों से होकर निकलती है। ओके जी, अब देखिए कोठारी नदी के ऊपर भी आपको एक पुरातात्विक स्थल और एक बांध देखने को मिल जाता है। तो पहले अपन पुरातात्विक स्थल की बात करें तो कोठारी नदी के ऊपर किनारे आपको बागोर पुरातात्विक स्थल देखने को मिल जाता है। बागोर पुरातात्विक स्थल देखने को मिल जाता है। कहां पर, भीलवाड़ा में। कौन सी नदी के किनारे, कोठारी नदी के किनारे। अब बांध की बात करें तो बांध आपका, आपका जो है भीलवाड़ा में कोठारी नदी के ऊपर बना हुआ है। क्या नाम है, मेजा बांध। अब हमने जब सिंचाई परियोजनाएं पढ़ी थी तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से कहानियों के माध्यम से, ट्रिक के माध्यम से आपको अच्छे तरीके से समझाया था कि आ, क्या समझाया था कि भील भीलवाड़ा से क्या निकालना है, भील। भीलवाड़ा से क्या निकालना है, भील। और हमें हमने आपको बताया था कि भील जो होते हैं ये सांसारिक जीवन से बहुत दूर होते हैं, सांसारिक जो मोह माया होती है इससे दूर होते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि भील अपनी ही मौज मस्ती में रहते हैं। ये बहुत ज़्यादा प्रश्न रहते हैं, अपनी मौज मस्ती में रहने का मतलब ये बहुत ज़्यादा प्रश्न रहते हैं, इनके मज़े ही मज़े होते हैं। तो भीलवाड़ा से भील और भीलों के क्या होते हैं, मेजा। मेजा से याद रखना है मजा। तो इस तरीके से आप इस बांध को याद रख सकते हो। कोठारी नदी, कोठारी नदी के ऊपर बागोर सभ्यता भीलवाड़ा में, ये अपन ऑलरेडी शायद मेरे हिसाब से आपने रट रखा होगा, इसकी में इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आ रही होगी। आगे बात करें, अब ध्यान दीजिए जहां पर कोठारी नदी बनास नदी से आकर मिलती है भीलवाड़ा में, कहां पर आकर मिलती है बताओ देखिए फटाफट, वो मिलती है नंदराय नामक गांव में। कहां पर मिलती है, नंदराय नामक गांव में मिलती है। और ये गांव कहां पर है, भीलवाड़ा में। ओके, यहां पर ये बनास नदी से आकर मिल जाती है, कौन सी, कोठारी नदी। अब तक अपन ने देखा कि राजसमंद से दो नदियां निकलती है। पहली अपनी जो मुख्य नदी है कौन सी, राज अपनी बनास नदी, कहां से निकलती है, खमनोर की पहाड़ियों से निकलती है। और दूसरी जो सहायक नदी है वो कौन सी है, कोठारी नदी। कोठारी नदी ये कहां से निकलती है, दिवेर की पहाड़ियों से निकलती है। अब दूसरी सहायक नदी जो कि बाईं ओर से आकर मिलती है अपनी बनास में, वो नदी कहां से आती है, वो नदी आती है राजसमंद में से ही। कहां से, कौन सी पहाड़ियों से, बिजराल की पहाड़ियों से आती है। और बिजराल की पहाड़ियों से कौन सी सहायक नदी निकलती है, वो निकलती है खारी नदी।
अब ध्यान दीजिए, खारी जो नदी है पहले राजसमंद में बहती है, राजसमंद के बाद में भीलवाड़ा, भीलवाड़ा के बाद में अजमेर, और अजमेर के बाद में ये टोंक में जाकर, टोंक में जाकर अपनी बनास नदी से जा, मिल जाती है। अब ध्यान दीजिए, खारी नदी जिस तरीके से कोठारी नदी के ऊपर एक बांध और एक पुरातात्विक स्थल था, उसी तरीके से अपनी खारी नदी के ऊपर भी एक बांध और एक अपना पुरातात्विक स्थल देखने को मिलता है। बात करें यहाँ पर पुरातात्विक स्थल की, तो पुरातात्विक स्थल आपको भीलवाड़ा में ही देखने को मिलता है। क्या नाम है? ओजियाना पुरातात्विक स्थल। ओजियाना पुरातात्विक स्थल जो है ये खारी नदी, खारी नदी के किनारे भीलवाड़ा जो जिला है उसमें देखने को मिलती है। बात करें अपने बांध की, तो ये जो नदी है ये भीलवाड़ा में, भीलवाड़ा के बाद में अजमेर में जाती है। तो अजमेर में इस नदी के ऊपर, अपनी खारी नदी के ऊपर एक बांध बनाया गया है जिसका नाम है नारायण सागर बांध। अब ध्यान दीजिए, जब हमने, जब हमने सिंचाई परियोजनाएं पढ़ाई थी आपको, तो हमने आपको अच्छे तरीके से बताया था, याद भी करवाया था कि अजमेर, अजमेर को मैं तोड़ रहा हूं और इसको मैं क्या लिख रहा हूं, आज मेहर, आज मेहर। और मेहर का मतलब क्या होता है बताओ। देखिए, मेहर का मतलब होता है कृपा। जब आदमी के सामने बहुत बड़ी समस्या आ जाती है जिसका कोई हल नहीं दिखता है, तो आदमी भागा भागा कहां पर जाता है? भगवान के पास जाता है, नारायण सागर जी के पास में जाता है और क्या करता है कि हे भगवान आज आज मेहर कर दे, आज आज मेहर कर दे, बाद की बाद में देखी जाएगी, आज मेरे ऊपर मेहर कर दे। तो अजमेर से याद रखना, आज मेहर, आज मेहर कर दे। ये कृपा किससे की जा रही है? नारायण सागर जी से की जाती, की जा रही है। नारायण सागर मतलब अपने भगवान। ओके, तो नारायण सागर से आ, क्या की जा रही है? अरदास की जा रही है कि आज मेहर कर दे। तो इस तरीके से, इस तरीके से अपन इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, ये जो अपनी खारी नदी है, खारी नदी जहां पर अपने टोंक में जहां पर अपनी बनास नदी से जाकर मिलती है, इसी संगम स्थल पर एक और बाईं ओर से नदी आती है बनास की। कहने का मतलब जहां पर खारी नदी अपनी बनास नदी से जाकर मिलती है, उसी जगह पर, यहां पर उसी जगह पर एक और सहायक नदी आकर मिलती है बाईं ओर से बनास नदी के अंदर। उस सहायक नदी का नाम है डाई नदी। उस नदी का क्या नाम है? डाई नदी है। और ध्यान दीजिए, यहां पर आपको तीन नदियां एक साथ मिलती हुई नजर आ रही होगी। पहली है आपकी खारी नदी, दूसरी है डाई नदी और तीसरी आपकी बनास नदी। कहने का मतलब तीन नदियां एक जगह आकर मिलती है। यहाँ पर त्रिवेणी संगम बनता है। क्या बनता है? त्रिवेणी संगम बनता है। और इस त्रिवेणी संगम को किस नाम से जाना जाता है? राजमहल के नाम से। राजमहल से इस त्रिवेणी संगम को जाना जाता है। अब ध्यान दीजिए, अपन ने दो त्रिवेणी संगम पढ़ लिए हैं। पहला त्रिवेणी संगम बनता है बिगोद में। बिगोद कहां पर है? भीलवाड़ा में। तो भीलवाड़ा में अपन ने देखा एक तरफ से मेनाल आती है, एक तरफ से अपनी बेड़च आती है और अपनी बनास नदी में, ये दोनों नदियां अपनी बनास नदी में जाकर मिल जाती है। तो यहाँ पर त्रिवेणी, तीन नदियां एक साथ आकर मिलती है तो त्रिवेणी संगम बनता है और इस त्रिवेणी संगम को बिगोद के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर है ये? भीलवाड़ा में। दूसरा त्रिवेणी संगम अपन ने पढ़ा कि एक तरफ से खारी नदी आती है। कौन सी नदी आती है? खारी नदी आती है। एक तरफ से आपकी डाई नदी आती है। ध्यान दीजिए, डाई नदी का उद्गम कहां से होता है? डाई नदी का उद्गम होता है आपके अजमेर से। कहां से होता है? अजमेर से होता है। और ये नदी अजमेर में बहने के बाद में कहां पर जाती है? टोंक में जाती है और टोंक में बनास नदी से जाकर मिल जाती है। तो एक तरफ से खारी नदी आती है, एक तरफ से डाई नदी आती है और ये किसके अंदर मिल जाती है? बनास नदी के अंदर। तो तीन नदियां हो जाती है तो त्रिवेणी संगम बनता है और इस त्रिवेणी संगम को राजमहल के नाम से जाना जाता है। और ये राजमहल जो त्रिवेणी संगम है ये कहाँ पर है? टोंक जिले में स्थित है। इतना मेरे हिसाब से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। मैं दो दो बार रिवाइज कर चुका हूं बहुत अच्छे तरीके से। अगर अब भी आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो भाई साहब मेरे हिसाब से आपकी हालत बहुत ख़राब है, जहां तक मुझे पता है, क्योंकि मैं इससे ज़्यादा सिंपल नहीं कर सकता, इससे ज़्यादा सिंपल नहीं कर सकता, ना कोई आज तक कर पाया है। यूट्यूब, पूरा यूट्यूब खोल के देख लो, आपका जो पेड कोर्स है, आपने जो कोर्स खरीद रखा है ना, उस कोर्स में भी इस तरीके से नहीं पढ़ाया गया है। मैं गारंटीड, मैं दावा ठोक के कह सकता हूँ भाई साहब, इतना कॉन्फिडेंस है मुझे, क्योंकि मुझे पता है ना कितनी मेहनत लगती, लगती है इसमें, बहुत मेहनत लगती है और पूरी टेक्नोलॉजी का ज्ञान होना चाहिए इसके अंदर। ऐसे नहीं बना सकता, हर कोई नहीं बना सकता, वरना तो आप देख सकते हो कि हर कोई यूट्यूब पे बना लेता है ऐसे तो, है ना। तो इसमें बहुत ज्ञान की और बहुत मेहनत की जरूरत पड़ती है, इसलिए मैं दावा ठोक के कह सकता हूं कि आपने कभी नहीं पढ़ा होगा ऐसा। ओके, तो यहां तक मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। ओके, तो चलिए आगे, आ, अपने राजमहल देख लिया। राजमहल, राजमहल के बाद में ये नदी अपनी जो बनास नदी है ये टोंक में जाती है और टोंक में इस नदी के ऊपर, टोंक में इस नदी के ऊपर एक बांध बनाया गया है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण। उस बांध का नाम है बिसलपुर बांध। क्या नाम है? बिसलपुर बांध। यार भाई साहब इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है कि अगर ये बांध ना हो तो पूरा जो जयपुर है और जयपुर के आसपास का जो इलाका है ये पानी ना होने की वजह से बिल्कुल त्राहिमाम त्राहिमाम यहाँ पर मच सकता है भयंकर तरीके से। जी बिल्कुल, बिसलपुर बांध से जयपुर और जयपुर के आसपास के जो इलाका है इसमें पेयजल की सुविधा प्रदान की जाती है इस बांध के द्वारा, बिसलपुर बांध के द्वारा। ओके, अच्छा याद कैसे करवाया था मैंने बिसलपुर बांध को? मैंने आपको बताया था कि आपने एक पुराने टाइम में एक ऐड देखा होगा, एक विज्ञापन देखा होगा टीवी में, कि एक ऊंट जो है वो बिस्लेरी बोतल से पानी पी रहा है, ऊंट बिस्लेरी बोतल से पानी पी रहा है, और उस एड के, उस विज्ञापन के अंत में ये बोला जाता है कि ऊंट को भी पता है, ऊंट को भी पता है कि पानी कौन सा पीना है। हाँ, कहने का मतलब बिस्लेरी पानी ही पिएगा ऊंट। तो बिस्लेरी पानी पीने से ऊंट को टोकना नहीं है, ऊंट को टोकना नहीं है, ऊंट को मना नहीं करना है। ऊंट पिएगा, क्या पिएगा? बिस्लेरी पानी पिएगा। तो बिसलपुर बांध से बिस्लेरी याद रख लेना। और बिस्लेरी कौन पी रहा है? ऊंट पी रहा है, और वो पीता ही रहेगा क्योंकि उसको पता है कि स्वच्छ पानी सिर्फ बिस्लेरी में आता है, इसलिए वो पीता ही रहेगा, उसको टोकना नहीं है। टोक से याद रख लेना, टोकना, ओके, किसी को मना करना। तो बिस्लेरी से पानी पी रहा है ऊंट, और ऊंट को आपको टोकना नहीं है। इस तरीके से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। जिन्होंने हमारी सिंचाई परियोजनाएं वाली जो वीडियो है वो नहीं देखी है, आप ये मानो कि बहुत सारे लाखों लोगों से आप पीछे हो, लाखों लोगों से आप पीछे हो, क्योंकि मैं बहुत अच्छे तरीके से वो पूरी जो जितनी भी अपने राजस्थान की सिंचाई परियोजनाएं हैं, जितनी बांध परियोजनाएं चल रही है, उनको मैंने याद करवा दिया है बहुत आसान तरीके से। ओके, आगे चलते हैं। बाद में ये नदी टोंक के बाद में अपने सवाई माधोपुर में जाती है, और जैसे ये सवाई माधोपुर में जाती है, इस बनास नदी की बाईं ओर से, बाईं ओर से एक सहायक नदी आकर मिलती है। उस सहायक नदी का नाम है, क्या नाम है? मोरेल नदी। और ये मोरेल नदी भाई साहब आती कहाँ से है? ये चेनपुरा की पहाड़ियों से आती है। चेनपुरा की पहाड़ियां कहाँ पर है? जयपुर में स्थित है। चेनपुरा की पहाड़ियां चेनपुरा गांव में जयपुर में स्थित है, और यहाँ से चेनपुरा की पहाड़ियों से मोरेल नदी आती है, जो कि सवाई माधोपुर में अपनी बनास नदी से मिल जाती है। अब यहाँ पर मोरेल नदी के ऊपर भी एक बांध बनाया गया है, उस बांध का नाम याद रखना है मोरेल बांध। क्या नाम है? मोरेल बांध। नदी के नाम से ही इस बांध को नाम दे दिया गया है। यहाँ पर जिस तरीके से मेनाल नदी के किनारे मेनाल जलप्रपात है, उसी तरीके से उसी तरीके से मोरेल नदी के ऊपर मोरेल बांध बनाया गया है। आगे बात की जाए तो ये नदी सवाई माधोपुर में, इस नदी के ऊपर अपनी जो मुख्य सहायक, अपनी जो मुख्य बनास नदी है, इस बनास नदी के ऊपर ही अपने सवाई माधोपुर में एक बांध बनाया गया है। उस बांध का नाम है ईसरदा बांध। अब देखो ईसरदा बांध को मैंने कैसे याद करवाया था सिंचाई परियोजना में कि सवाई माधोपुर में, सवाई माधोपुर में एक पीपल का पेड़ है, और इस पीपल के पेड़ में ईश्वर का रूप देख लिया था, ईश्वर के दर्शन कर लिए थे किसने? इंदिरा गांधी ने। तो ईश्वर से याद रखना है ईसरदा, ईश्वर से क्या याद रखना है? ईसरदा। और अपने सवाई माधोपुर में जो पीपल का पेड़ है, इस तरीके से मैंने चार पांच बांध परियोजनाएं अपनी जो सवाई माधोपुर की है वो आपको याद करवाई थी। बाद में अपनी बनास जो नदी है ये चंबल नदी में जाकर मिल जाती है, और चंबल नदी में कहां पर मिलती है? ये सवाई माधोपुर में एक जगह है, क्या नाम है? रामेश्वर घाट। क्या नाम है? रामेश्वर घाट। और ध्यान दीजिए, रामेश्वर घाट पर ही त्रिवेणी संगम बनता है। क्यों बनता है? क्योंकि एक तरफ से बनास आती है, इस तरफ से सीप नदी आती है और इस तरफ से अपनी जो चंबल नदी है वो जा रही है ऑलरेडी। तो यहाँ पर तीन नदियां आकर मिलती है, तो त्रिवेणी संगम यहाँ पर बनता है और इस त्रिवेणी संगम को रामेश्वर घाट के नाम से जाना जाता है। ये मैं बनास नदी पूरी कंप्लीट कर चुका हूं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बनास नदी कितने त्रिवेणी संगम बनाती है, तो भाई साहब तीन त्रिवेणी संगम बनाती है। पहला रामेश्वर घाट पे, दूसरा आपका बिगोद पे, ठीक है, बिगोद, अच्छा बीच, बीच में रह गया राजमहल, राजमहल टोंक में, और तीसरा आपका हो जाता है बिगोद। ओके, बिगोद भीलवाड़ा में है, राजमहल आपका टोंक में है और रामेश्वर घाट आपका सवाई माधोपुर में है। मेरे हिसाब से मैंने पूरी एनर्जी के साथ, पूरे होश हवास के साथ मैंने आपको याद करवा दिया है। जिनको अभी तक समझ में नहीं आया है उनसे हाथ जोड़ के नम्र निवेदन है कि भाई साहब आप थोड़ा सा पीछे करके आप इसको रिवाइज कर लो, ताकि हम कम टाइम में आपको ज़्यादा चीज़ें दे सकें। ये बहुत सिंपल है, अगर आप प्रोसेस के थ्रू जाओगे, एक क्रिया के थ्रू जाओगे तो आपको याद हो जाएंगे और आपको याद हो भी गए होंगे। जिन लोगों को ये नदी समझ में आ गई है और बिल्कुल दिमाग में सेट हो गई है, वो अभी मुझे कमेंट करके बताओ, ताकि मुझे पता लगे कि मैं जो चीज़ कर रहा हूँ वो सही दिशा में जा रही है। फटाफट मुझे बताओ कि कितने लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई है और याद हो गई है, इतनी बताओ देखिए फटाफट। और जिनको स्क्रीनशॉट लेना है वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आराम से। तो चलिए आगे इसके बारे में जो चीज़ें हैं वो चीज़ और देख लेते हैं। हालांकि मैं ऑलरेडी पूरा अपनी बनास नदी का जो सिस्टम है वो समझा चुका हूँ, कुछ कुछ छोटे मोटे पॉइंट रह गए हैं, उन पॉइंटों को भी अपन देख लेते हैं। देखो पहला तो यह है कि बंगाल की खाड़ी अफा तंत्र की नदी है जी, बिल्कुल ये चीज़ मैं बता चुका हूँ। इसका जो दूसरा नाम है, बनास का दूसरा नाम क्या है? बनास का दूसरा नाम है भाई साहब वन की आशा। इसको वन की आशा के नाम से भी जाना जाता है। अब मैं आपको बताऊं कि वन की आशा को अगर मैं अगर मिला दूं, अगर मैं मिला दूं वन प्लस आशा, ओके, देखो मैं हिंदी का हिंदी का भी स्टूडेंट हूं, है ना, हिंदी भी मुझे बहुत अच्छी आती है। तो वन और आशा, तो यहां से ए और आ, ए और आ को जोड़ने से क्या बन जाता है, आ बन जाता है। तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूं ना, वनास, ओके, जैसे वन प्लस आस, इसको मैं आस लिख रहा हूं, वन प्लस आस, आस का मतलब आशा, ठीक है। तो वन प्लस आस, तो यहां से क्या बन जाएगा, वनास, ठीक है, विनाश नहीं है ये, वनास है। तो वनास से क्या बन जाता है फिर, बनास बन जाता है। क्या बन जाता है, बनास बन जाता है। तो इस तरीके से इसको, इस नदी को वन की आशा भी कहा जाता है। वन की आशा का मतलब जो जंगल है उनके लिए ये पानी की पूर्ति करती है। कौन से इलाके में, अपने सवाई माधोपुर, इधर चित्तौड़गढ़, उदयपुर, ओके। तो इस तरीके से यहाँ पर ये वन की आशा भी कहलाती है। ओके, एक चीज ये देख ली अपन ने।
ध्यान देना है, राजस्थान में, पूर्णतः राजस्थान में प्रश्न पूछा जा सकता है कि पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है ये कौन सी? बनास नदी। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो उसका सही आंसर तो होगा भाई साहब चंबल नदी। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि केवल राजस्थान में, केवल राजस्थान में या पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली नदी कौन सी है, बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो हो जाती है अपनी बनास नदी। ओके, याद रखने की कोशिश करना। अब लंबाई की बात की जाए तो कई किताबों में 480 किलोमीटर है, कई किताबों में 512 किलोमीटर है। तो भाई साहब ध्यान दीजिए, आरबीसी किताब में लिखा गया है चार, अपने 512 किलोमीटर, और अपन को एग्जाम में 512 किलोमीटर ही सही करके आना है, नहीं तो मारे जाओगे। आगे देखो, इसका उद्गम मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। बेसिन की बात की जाए तो छह जिलों में जाती है। छह जिलों का मतलब पहले अपने राजसमंद में जाती है, राजसमंद के बाद में चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ के बाद में भीलवाड़ा, भीलवाड़ा के बाद में अजमेर, अजमेर के बाद में टोंक, और टोंक के बाद में ये सवाई माधोपुर। कहने का मतलब छह जिलों से होकर ये बहती है। ये ऑलरेडी मैं मैप के माध्यम से अच्छे तरीके से बता चुका हूं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई साहब, जहां पर बनास नदी का पानी जाता है, जहां जहां बनास नदी का पानी जाता है उस क्षेत्र में लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है। लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है, जिसको भूरी मिट्टी के नाम से या भूरी मृदा के नाम से भी जाना जाता है। त्रिवेणी संगम में ऑलरेडी बता चुका हूं, जहां पर बनास, बेड़च और मैनाल, मैनाल मिलती है, उस जगह को बिगोद के नाम से जाना जाता है। और बिगोद कहां पर है? भीलवाड़ा में। बनास डाई और खारी नदी जहां पर मिलती है उस जगह को राजमहल के नाम से जाना जाता है, और राजमहल कहां पर है? टोंक में। ओके, आगे बात करें बनास की सहायक नदियां। अब देखो याद रखने की कोशिश करते हैं, बनास की सहायक नदियां अपन कहानी के माध्यम से याद रखेंगे। देखो कहानी थोड़ी सी अजीब है, लेकिन आपको दिमाग में एक सचित्र वर्णन करना है। सचित्र वर्णन देखो किस तरीके से होगा, कहानी को समझने की कोशिश करना। देखो मोरेल, मोरेल जो शब्द है, इस मोरेल शब्द से मैं निकाल रहा हूं मोरे। क्या निकाल रहा हूं? मोरे। और मोरे का मतलब होता है भाई साहब मेरे। अब ये कौन सी भाषा में है? शायद मेरे हिसाब से ब्रज भाषा है ये। कौन सी भाषा है? ब्रज भाषा। जैसे मोरे जान, मोरे पिया, मोरे पिया, एक गाना भी सुना होगा आपने, है ना। तो मोरेल से मैं निकाल रहा हूं मोरे, और मोरे का मतलब होता है मेरे। मोरे का मतलब क्या होता है? मेरे। तो यहां से देखो मोरेल से मैंने निकाला मोरे, ढील से निकाला मैंने ढीले। ये ढीले जो शब्द है ये वही है जैसे अपन मारवाड़ी में बोलते हैं कि वो ढीला आदमी, वो ढीला आदमी कहीं कर रहे हो, कहीं किस जगह जा रहे हो, तो ये ढीला जो शब्द है ये वही है, निठल्ला आदमी, ढीला आदमी, है ना। तो ढील से याद रखना है ढील, ढीले। और बनास, बनास को मैं कनेक्ट करने के लिए यहां से मैं लिख रहा हूं बनासा।
बनास को याद रखने के लिए मैं लिख रहा हूं बन्नासा, ओके। और मेनाल से क्या लिख रहा हूं मैं, मैना। मेनाल से क्या लिख रहा हूं, मैना। कई लोगों को कंफ्यूजन हो रहा होगा, देखो ये है, ये नदियां हैं, कौन सी आ, सात नदियां हैं, कौन कौन सी है, मोरेल, ढील, मेनाल, धुंध, बेड़च, कोठारी, खारी और डाई। आठ नदियां हैं यहाँ पर। तो आठ जो सहायक नदियां हैं इनको अपन याद करेंगे। इस ये जो कहानी है ना, ये इस कहानी के माध्यम से इनको सबको याद करने की कोशिश करेंगे। तो मोरेल से याद रखना है मेरे, ठीक है, मोरे, मोरे और मेरे। ढील से याद रखना है ढीले। बनास, बनास को कनेक्ट करने के लिए मैंने लिखा है बन्नासा, बन्नासा। और मेनाल को कनेक्ट करने के लिए मैंने लिखा है मैना। मेनाल से निकालना है मैना, ओके। धुंध से लिखना है आपको अंधाधुंध। धुंध से क्या याद रखना है, अंधाधुंध, क्योंकि अंधाधुंध में धुंध है तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा, याद आ जाएगा। तो धुंध से अंधाधुंध याद रखना है। बेड़च से याद रखना है बेड। बेड कौन सा, सोने वाला बेड, जिस बेड पे आप सोते हो उसकी बात की जा रही है, तो बेड़च से याद रखना है बेड या पलंग, ओके। कोठारी से याद रखना है कोठरी। कोठरी क्या होती है, जो छोटी सी जगह होती है, जो गल्ला गल्ले टाइप में होती है, जिसमें सामान वगैरह कुछ रखा जाता है, कोठरी है ना। कोठरी सामान वगैरह रखने के लिए घरों के अंदर जो बनाई जाती है, या कोठरी कुछ भी मान सकते हो जिसमें बच्चे बच्चे खेलते हैं, एनीवन जो आपके दिमाग में आए, तो कोठारी से याद रखना है कोठरी, ओके। अब खारी से याद रखना है, देखो खारा, एक तो खारा वो होता है जो नमक, जो नमक वाला होता है, ज़्यादा अधिक मात्रा में नमक हो जाता है, एक तो वो खारा होता है। एक लोकल लैंग्वेज में हमारे राजस्थान में प्रयोग किया जाता है खारे का मतलब क्या होता है, जहाँ आपा बोला कि खारी चपेट मार दी है ना, गाल पर चपेट मार दी, खारी तरीकाऊं, खारी जहाँ कुछ भी मान लो, खारी तरीकाऊं पढ़, खारी तरीकाऊं पढ़ाई कर रहे हो, जो कुछ भी है, मैं खारी तरीकाऊं पढ़ा रही हूँ, तो अपनी लोकल लैंग्वेज में याद रख लेना, खारी का मतलब जबरदस्त, खारी का मतलब क्या है, जबरदस्त। और डाई क्या होती है, डाई का मतलब होता है जंप मारना। एक तो वो डाई है कौन सी, मरने वाला, डी I E, okay. तो मैं डाई नहीं लिख रहा हूं यहां पर, मैं लिख रहा हूं क्या, जंप मारना। और जैसे आपने खो खेला होगा, खो खो जो खेल होता है ना, वो आपने शायद खेला होगा बचपन में। मैं तो भाई सरकारी स्कूल में पढ़ा हुआ हूँ, मैंने तो बहुत खेला है। तो खो खो में क्या होता है कि जो प्लेयर होता है, जो खिलाड़ी होता है, उसको भागकर पकड़ना होता है, भागकर उसके थाप की मारनी होती है या जो कुछ भी है, अब मेरे नियम वगैरह तो मुझे याद नहीं है उनके, लेकिन पकड़ना होता है, एग्जैक्टली उसको पकड़ना होता है। अगर वो हाथ नहीं आए तो वो डाई मार के उसको पकड़ा जाता था, डाई मार के, जंप मार के उसको पकड़ा जाता था और उसको आउट कर दिया जाता था। तो वो डाई यहां पर मैं ले रहा हूं, वो डाई यहां पर ले रहा हूं, तो डाई का मतलब यहां पर जंप मारना, ओके। अब देखो ध्यान दो, कहानी क्या है। अब तक तो मैंने शब्द कनेक्ट किए हैं, कहानी क्या है कि मेरे ढीले, मेरे देखो ये जो कोष्टक के अंदर है ना, कोष्टक के अंदर ये अपनी कहानी है। तो मेरे ढीले बन्नासा, मेरे मेरे ढीले बन्नासा की एक मैना है, मेरे ढीले बन्नासा की एक मैना है। ये आप छोटी बच्ची मान सकते हो या आ, मैना को आप ये मान लो कि बीवी मान लो, बीवी तो नहीं मान सकते, बीवी मानेंगे तो फिर बाद में गलत हो जाएगा। आ, मैना मान लो, छोटी बच्ची मान लो। तो यहां से क्या होगा कि मेरे ढीले बन्नासा, मेरे ढीले बन्नासा की जो मैना है ये खेल कूद में बहुत ज़्यादा ध्यान रखती है। आ, अपने मारवाड़ी में शब्द जो होता है जैसे कुचमादी टाबर है ना, तो ये मैना जो है ये एक तरीके से कुचमादी टाबर है। कुचमादी बोल दो या आपने माँ कैसे काउटी में बोले जाए अचपड़ो टाबर। अचपड़ो टाबर कौन सो है जो बिल्कुल अशांत तरीका से रिया करे, जहाँ कणा कौन सी चीज़ ने उठाई, कणा कौन सी चीज़ ने तोड़ दी, कौन सी चीज़ ने बखेर दी, है ना। तो कुचमादी टाबर है ये मैना। ये क्या करती है, ये भाई साहब अंधाधुंध तरीके से, अंधाधुंध तरीके से क्या करती है, बेड के अंदर जो कोठरी बना के रखते हैं, आजकल बेड जो आते हैं उसके अंदर गल्ले वल्ले वगैरह कुछ ऐसे आते हैं, साइड में कुछ सामान वगैरह, कुछ मोबाइल वगैरह, जो भी कुछ आवश्यक चीज़ें हैं वो रखने के लिए बेड के अंदर साइडों में कोठरियाँ बनी हुई रहती है। तो इसने क्या किया, इतनी बदमाश है ये कि इसने क्या किया, अंधाधुंध तरीके से बेड के अंदर जो कोठरी बनी हुई है इस कोठरी के अंदर खारी तरीके से, जबरदस्त तरीके से डाई मार दी और चोट वोट लग गई इसको, है ना। अब चोट तो लगना ही है क्योंकि ये क्या है, कुचमादी टाबर है। अब देखो भाई साहब सारी नदियां यहाँ पर जो आठ नदियां हैं वो कंप्लीट हो चुकी है, कवर हो चुकी है। अब याद कैसे रखोगे, अब जैसे बेडच आ गया, बेडच से क्या याद रखोगे, बेड, बेड से क्या याद रखोगे, बेड याद रखोगे। और बेड के अंदर जो कोठरी बनी हुई है उसके अंदर डाई मार दी जाती है, किसके द्वारा, मैना के द्वारा, मैना के द्वारा। और ये जो मैना है ये किसकी है, ये मेरे ढीले बन्नासा की है। किसकी है, मेरे ढीले बन्नासा की है। तो बन्नासा से याद रखोगे क्या, बनास। इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। जैसे आ, मेनाल, मेनाल से याद आएगा मैना, और मैना किसकी है, मैना किसकी है, ये मैना है मेरे ढीले बन्नासा की। ओके, ऐसे डायरेक्टली याद रख सकते हो। डाई, डाई कौन मार रही है, डाई मार रही है मैना। मैना कौन है, मैना किसकी है, मैना किसकी है, मेरे ढीले बन्नासा की। तो बन्नासा से क्या याद रखोगे, बनास। इस तरीके से आप याद रख सकते हो डायरेक्ट। एक बार आपने इसको पढ़ लिया ना अच्छे से, दिमाग होश हवास में रह के, तो आपको जिंदगी में कभी भी दोबारा से याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोठारी, कोठारी से याद रखोगे कोठरी, कोठरी के अंदर क्या कर दिया गया, डाई मार दी गई, किसके द्वारा, मैना के द्वारा। और मैना को, मैना किसकी है, मेरे ढीले बन्नासा की। और बन्नासा से याद रखो, याद आ जाएगा क्या, बनास। तो इस तरीके से आपको आठ नदियां याद हो गई मेरे हिसाब से। जिनको याद हो गई है भाई साहब वो कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अब कई लोगों का एक्स्ट्रा दिमाग चलता है कि ये मास्टर बड़ा अजीब आया है, इसने आठ नदियों को याद करवाने के लिए ट्रिक बना दी है। देखो भाई साहब, मेरे को कोई यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं मिल रहा है, मेरा तो वीडियो ज़्यादा बड़ा बन रहा है। वीडियो ज़्यादा बड़ा बनेगा तो वीडियो देखने वालों की संख्या कम हो जाती है, पूरा वीडियो नहीं देखा जाता है। ओके, तो मेरा नुकसान होता है ये चीज़ें बताने में। लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कई लोगों को अभी तक ये जो मैप है, ये मैप उस टाइम पे हो ना हो, कई ऐसी घटना घट जाए कि ये मैप याद ना आए, ये मैप ना याद आए और सहायक नदियां पूछ लिया जाए, तो आपको एक अल्टरनेटिव, एक दूसरा तरीका और बता रहा हूं। ओके, तो अपना दिमाग ना लगाएं। अगर आपको डायरेक्टली याद रखना है, देखो याद तो वैसे मेरे हिसाब से नहीं याद होगी ये, आप एक दिन के लिए याद कर सकते हो, दो दिन के लिए याद कर सकते हो, लेकिन जब आप एग्जाम में बैठोगे तो भाई साहब याद नहीं आएंगी। ये जो ट्रिक होती है, ये जो कहानियाँ होती हैं, ये आपको सपोर्ट देती है उस टाइम पे। तो इसलिए, इसलिए आपको क्या करना है, ये आपको देख लेना है कहानी, ये आप इसकी, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो मेरे हिसाब से, ताकि आपको सहायता मिले। और इसको देखो, ज़्यादा दिमाग पे लोड लेने की जरूरत नहीं है। मैं इसका जो पूरा जो सिस्टम है ये पूरी पीडीएफ बना के अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। और आ, अच्छा, कई पूछेंगे कि भाई साहब टेलीग्राम का लिंक कहाँ पर, तो वो डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन समझते हो ना, वीडियो के नीचे जो लिखा हुआ आता है फलाना डिमका कुछ ऐसे कुछ तरीके, इस तरीके से। अब देखो, बेड़च नदी की भी सहायक नदियां याद रखनी है आपको, मेरे हिसाब से मैप के माध्यम से याद करवा दिया है। गंभीरी, वामन, गुजरी, औरई। औरई बांध आपने देखा होगा, औरई बांध कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर है? औरई बांध है चित्तौड़गढ़ में। मैंने आपको याद करवाया था कि ओ रई, ओ, ओ रई मतलब ये रहेगा, रई को मतलब रहेगा, ओ का मतलब ये, तो ओ रई कौन रही? चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग है, भव्य दुर्ग है, ये दिलों में रहेगा, लोगों के दिलों में रहेगा आज के हजार साल बाद में भी। तो मैंने वहां पर कहानी बताई थी कि ओ रई ये चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है, ओ रई लोगों का दिना, दिला के माए कई हजार साल बाद में भी, क्योंकि इसकी भव्यता अति जबरदस्त है कि लोग इन बाद में भी बढ़िया मानता रहेला, या मान लियो जो कुछ भी है कि जिसका यशोगान है वह बाद में भी गाया जावला। तो औरई जो बांध है वो कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। तो बार बार मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको सिंचाई परियोजना के बारे में कि क्योंकि मैंने बहुत मेहनत करके वो वीडियो बनाया है और बहुत सारे लोगों ने वो पसंद भी किया है, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है उसको। तो जिन लोगों ने नहीं देखा है वो आप जाके देख सकते हो, यहाँ, यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएगा इसी चैनल के अंदर। अब आगे बात करें बेड़च नदी के बारे में, मैं ऑलरेडी आपको बहुत अच्छे खासे तरीके से बता चुका हूं, यहाँ पर और ज़्यादा टाइम खराब करने की जरूरत नहीं है। मैनाल नदी के बारे में भी ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, मैनाल नदी के ऊपर जलप्रपात है, ये भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। मैनाल नदी का उद्गम कहाँ से होता है? बेंगू नामक स्थान से, और बेंगू कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। ओके जी, आगे चलें, आगे बात करें तो कोठारी नदी, कोठारी नदी को भी ऑलरेडी मैं बता चुका हूं। कोठारी पे बागोर सभ्यता मिलती है, नंदराय गांव में ये बनास नदी में जाकर मिल जाती है और दिवेर की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है राजसमंद से। ओके जी, खारी नदी, खारी नदी का जो उद्गम है ये बता चुका हूं कहाँ से होता है, बिजराल की पहाड़ियों से, और आगे बात की जाए ओजियाना पुरातात्विक स्थल इसके अंदर इसके किनारे पे देखने को मिलता है। ओके, कहने का मतलब मैंने जो ये नदी है ये पूरी मेहनत के साथ, शिद्दत के साथ आपको पढ़ाने की कोशिश की है, याद करवाने की कोशिश की है। अगर आपको हमारी मेहनत और ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है, हो सकता है कि आपके प्यारे दोस्त हों, हो सकता है कि आपके प्यारे रिश्तेदार हों, उनको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि हम इसी तरीके के ज़बरदस्त वीडियोस आपके लिए रोज़ लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं कल इसी टाइम, इसी एनर्जी और इसी उत्साह के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।